आज की video में हम जानेंगे Cipzer Arjun capsule के बारे में। हार्ट रिलेटेड समस्या में बहुत इफ़ेक्टिव होता है। तो चलिए आज इस कैप्सूल के बारे में अच्छे से जान लेते हैं, कैसे यूज किया जाता है, कौन सी कंडीशन में यूज़ करते हैं और यूज़ करने का सही तरीका क्या है। ये सभी बातें आज हम इस video में क्लियर करेंगे। तो video को आप एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल video आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। Cipzer Arjun capsule specially heart related समस्या में बहुत इफ़ेक्टिव होता है, जैसे हृदय में कमजोरी या फिर हृदय में दर्द जिसे एंजाइना बोलते हैं, चेस्ट पेन, इस तरह की कंडीशन में ये कैप्सूल बहुत इफ़ेक्टिव होता है। और इसके अलावा हार्ट फेलियर के बाद घबराहट होती है, ऐसी कंडीशन में भी ये कैप्सूल बहुत इफ़ेक्टिव होता है। और Cipzer Arjun capsule heart beat को नॉर्मल रखता है और हाई बीपी को भी मेंटेन करके रखता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी मेंटेन करके रखता है और किसी पर्सन का जो है ब्लड का थक्का जम जाता है उसको भी ये जमने से रोकता है। ऐसी कंडीशन में इस कैप्सूल का बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है। हार्ट के लिए तो Cipzer Arjun capsule बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है, आप इसे आराम से ट्राई कर सकते हैं। और जिन लोगों को यूरिन इन्फेक्शन की समस्या है, लाइक यूरिन करते टाइम ब्लड आना या फिर यूरिन रुक रुक कर आना या कम ज़्यादा आना, यूरिन जलन करके आना, ऐसी कंडीशन में भी इस कैप्सूल का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। और इसके अलावा Cipzer Arjun capsule खांसी को ठीक करता है और वज़न कम करने में भी हेल्प करता है। और हार्ट के लिए तो Cipzer Arjun capsule बहुत इफेक्टिव होता है, आप इसे हार्ट के लिए आराम से ट्राई कर सकते हैं। ये कैप्सूल हार्ट के प्रेशर को कम करता है, चेस्ट पेन को कम करता है और हार्ट को हेल्थी बनाए रखता है। और प्योर आयुर्वेदिक होने की वजह से इस कैप्सूल का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसे आप आराम से ट्राई कर सकते हैं। और परचेज़ की बात की जाए तो आप इसे Online order कर सकते हैं, जिसका लिंक और मोबाइल नंबर मैंने video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से जाकर आप Online order कर सकते हैं। और इसके अलावा आप इसे अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट, शॉपसी, स्नैपडील, फार्माइजी, वन एम जी इस तरह से इंडिया के पोर्टल से भी Online order कर सकते हैं। और इसकी डोज़ की बात की जाए तो आपने रोज़ाना एक कैप्सूल सुबह खाने के बाद लेना है, फिर आपको बहुत इफ़ेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूँ ये video आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर अब भी आपको कहीं कोई कन्फ्यूजन है तो आप दिए गए कस्टमर केयर नंबर से भी बात कर सकते हैं।